हासी रोट पर स्थित ओद्योगिक शेत्र के 20 साल बाद भी हालात नहीं सुधर रहे हैं। यहां से विधायक बनने वाले नेताओं ने आज तक जीन्द में ओद्योगिक विकास नहीं करवाया। इस छोटे से ओद्योगिक शेत्र में सड़के, पीने के पानी तधा सीवरेज की समस्या जसकी तस्प बनी हुई है। खुद ADC वर DC भी यहां का दौरा कर चुके हैं लेकिन हालात नहीं सुधरे हैं। रात के समय इस ओद्योगिक शेत्र में अंधिरा चाया रहता है। इस पूरे मुद्य पर स्थानी लोगों ने बात की और अपनी समस्याओं के बारे में बताया। सुनिए लोगों ने क्या कुछ कहा। इस इचले पांच साल से इंडिस्टिल एरिया में समस्याओं का अंबार लगा हुआ है। अभी पूरे रोड कवर करने के बाद चार दिन पहले 10 मिंट की बारी साही थी। तो उसमें पानी कहीं भी बार में गया। पूरा पानी इंडिस्टिल एरिया में पड़ा हो गया। तो ना कोई लेवल लिया गया है। फैक्टियों रोडों का लाइट भी पिछे ठेका हुआ था। दस दिन लाइट पिछली उसको बार लाइट भी रहा है। मेंटिनेंस जितनी फैक्टिवी कीमत नहीं है। उससे जदा मेंटिनेंस के बिल बनाए हुए हैं। पिछले पांच साल से तो लगा तार गुटनों दख पानी रहा है। रोड नाम की चीजी नहीं थी। कोई काम ही नहीं हुआ इंडेस्टिलेरिया में दो साल करोना काल में कोई काम नहीं हुआ। मेंटिनेंस की सबात का। तो खिर्पा यह मारा मेंटिनेंस दृश्टिया जाए। और रोडों का दुबारा से इनको ठीक किया जाए। यही है। मेरा नाम जिनोध गरग है। एकसे साइडी सी। इंडेस्टिलेरिया में काफी समस रहे हैं। सबसे ज्यादा तो है मेंटिनेंस। यहां पर फैक्ट ही रहना इतने का रेट की वैलू नहीं है अमारी फैक्टी जितना हमारे उपर मेंटिनेंस डाला जा रहे है। मेंटिनेंस किस नाम का लिया जा रहा है मैं आपको बताता हूँ। मेंटेनेस यहां पर सिरफ कहते ना फर्जी बिल आते हैं हमारे पास परदा अंजी ने काफी बिल को रिजैक्ट भी किया यहां फर्जी बिल बना के उसके साइन करवा के उसकी पेमेट सब फैक्ट्री वाले को उपड़ डाला जाते है बात रही सर जहां भी इंडिश्ल एरिय हैं यहां पर 20 इंची 10 इंची ज्यस्वी 10 इंची डब्लो एम उसके उपर 6 इंची के करीब प्रोक लगते हैं जो भी लगे हैं इसके बाब जूद भी यहां सब बैठे हैं यहां पर डिपार्ट्मेंट कोई सूध नहीं ले रहा हम आपनी समस्या डीसी को पास भी गए है उ दस दिन के अंदर कोई वायर जल जाती है आप यहां सामने देखो बेस नहीं इसका सब उपर की उपर इसका मतर स्ट्रक्चर बना दिया निचे कोई बेस इस पर नहीं है कोई बंदर इस पर चलांग लगाता तो यह पाइप गिर जाएगी 10 मिट की पर साथ में को डिस्पू बेन समस्या लगती है वह रात में यहां पर स्टीट्राइट की है है अभी रिश açव्राइट गई तीड सुंप की अगी ती लेकिन दो तीन महीने के अंदर यह सारी सारी स्टीक Lloyd दुबारा से बंद हुए आतें हैं जुगाड करतें हैं ठोलतें हैं तारे सेट करते हैं, दो दिन ठीक चलता है उसके बाद फिर राथ, वही समस्य है, रात के अंधेरे में यहां से निकलना बहुत ज्यादा दूबर है, आप समझ सकते हैं, यहां पैक्टियों का काम है, पेमेंट्स का भी रहता है, या लेबर की भी है, किसी की कोई, सब चीजें जो है रात के अंधेरे में निकलती है, तो सबसे ज्यादा समस्या यहां पे खंबो की, मेरा नाम विपीन कुमार है, हमारे इंडस्लेरिये में समस्याओं का घर है, यहां पे जितनी भी रोड्स मनाई गई है, सब में गटिया सामगरी का प्रयोक किया गया है, सबी रोड्स चलने लायक नहीं है, रोड्स बीस इंच मट्रियल दलने के बाद भी यह सब ब्रिक्स उबर खाबर हो गई है, सीवर का पानी आउट फ्लो है, डेन का पानी निकलता नहीं है, एक बर्स हलकी सी बरसात पांच मिन्ट के लिए आई थी, उसी में से पानी की निकासी नहीं हुई है, सीटीपी बंद है, सीटीपी का पानी, ग्रीन बैल्ट में पानी डाला जा रहा है, समस्य हैं ही समस्य है, अब मेरा नाम अभिशेग वल प्रदान एचसाई डिसी जी,